आज मैं आपके लिए खस्ता मीठा मठरी की एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ, जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप कई दिन तक स्टोर करके रख सकती हैं और अगर कहीं जर्नी पर जा रही हैं तो बनाकर ले जा सकती हैं। ये कई दिन तक ख़राब नहीं होता है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए, यहाँ मैं सबसे पहले 20 ग्राम सौंफ ली हूँ, 10 ग्राम अजवाइन ली हूँ और 100 ग्राम कद्दूकस किया हुआ नारियल ली हूँ। उसके बाद एक बड़ी थाली में एक कटोरी मैदा लेंगे, एक कटोरी सूजी लेंगे और एक कटोरी आटा लेंगे। आटे और मैदे की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आटे और मैदे को मिलाकर उसका आधा सूजी रहेगा और ये 100 ग्राम घी है। आप घी या रिफाइंड कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। फिर इसमें थोड़ा-थोड़ा घी डालकर अच्छे से मिक्स करना है और तो फिर उसके बाद दोनों हाथों से अच्छे से मिलाना है। अच्छे से मिलाने के बाद इस तरह से हम मुट्ठी बांध कर देखेंगे। अगर मुट्ठी अच्छे से बच जा रहा है तो हमारा मोयन परफेक्ट बना है। फिर इसमें हम अजवाइन, सौंफ और कद्दूकस किया हुआ नारियल डालेंगे। दो चम्मच पिसी हुई इलायची डालेंगे। एक कटोरी पिसी चीनी डालेंगे। फिर हम थोड़े-थोड़े पानी मिलाकर इसको अच्छे से सख्त डो तैयार करेंगे। पानी हमें बहुत ज़्यादा नहीं यूज़ करना है, सिर्फ थोड़ी-थोड़ी मात्रा में डालना है, नहीं तो हमारा डो गीला हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हम सख्त डो तैयार कर लेंगे। इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। देखिए यहाँ पर हमारा 10 से 15 मिनट हो चुका है, आटा अच्छे से सेट हो गया। फिर एक साइज़ के सारे पेड़े बना लेंगे। फिर एक पेड़े को हाथ में लेके इस तरह प्रेस करेंगे लकड़ी के सांचे पे। देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन बन गया है। आप कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं जो आपको पसंद हो। फिर हम इस तरह से दूसरे डिज़ाइन बनाते हैं। देखिए यहाँ पर कितना अच्छा सा फूल बनकर तैयार हो गया है। ये हमारी तीसरी डिज़ाइन है और ये हमारी चौथी डिज़ाइन। ये खाने वाले कांटे से यहाँ पर मैं आपको चार तरीका बता रही हूँ। आपको चारों तरीकों में जो भी पसंद हो उस तरीके से आप बनाएं। देखिए यहाँ पर भी ये कितना अच्छा डिज़ाइन बन बन गया है। इस तरह से सारे डिज़ाइन बनाने के बाद आपको जो पसंद हो आप उससे बनाइए। यहाँ पर मैं लकड़ी के सांचे से बनाऊंगी, मुझे यही पसंद है। यहाँ पे हमारा सारा खस्ता मठरी बन के तैयार हो गया है। उसके बाद इसे हम तलने के लिए अगला प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर गैस ऑन करेंगे। कढ़ाई गर्म होने पर तेल डाल देंगे। तेल के गर्म होने पर हम खस्ता मठरी डालना शुरू करेंगे।
एक एक करके हम सारी मठरियों को डाल देंगे। स्लो फ्लेम पे ही इसे धीरे धीरे पकाना है। तेज़ आंच पे ये मठरियाँ जल जाएँगी और अंदर से कच्ची ही रह जाएँगी। एक साइड में हो जाने पर हम इसे पलट देंगे और धीरे धीरे इसे पकाते रहेंगे। देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है। गोल्डन ब्राउन का कलर हो जाने पर इसे हम उतार लेंगे। इससे ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। इसी तरह से बाकी बचे खस्ता मीठा मठरी को भी तल लेंगे। इस तरह हम इसे भी तेल में डाल देंगे। देखिए ये भी एक साइड से हो गया है, इसे हम पलट देंगे। इसे हमें दोनों तरफ़ से अलटते पलटते रहना है। जब ये दोनों तरफ़ से हो जाए अच्छे से गोल्डन ब्राउन तो इसे भी हम निकाल लेंगे। देखिए इसका कितना सुंदर कलर आ गया है। इस तरह से तलकर हम सारी खस्ता मीठी मठरियों को निकाल लेंगे। देखिए हमारी खस्ता मीठी मठरी बनकर तैयार हो गई है। आप कभी भी इसे बना सकती हैं। सभी लोग इसे बहुत पसंद से खाते हैं। अगर आपको आज की मेरी खस्ता मीठी मठरी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक के बटन को क्लिक करें, सब्सक्राइब करें और प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। Thank you.